tarak mehta ka ulta chashma इन दिनों हर गलत चीजों को लेकर लगातार सुर्खियों में है। पहले शो में रोशन भाभी का किरदार निभाने वाली जेनिफर मिस्त्री ने शो के प्रोड्यूसर असित कुमार मोदी पर हैरेसमेंट जैसे गंभीर आरोप लगाए थे, जिसके बाद उन्होंने शो से खुद को एग्जिट कर लिया था। जेनिफर के बाद शो में बावरी का किरदार निभाने वाली monika bhadoriya ने भी असित कुमार मोदी को लेकर कई चौंकाने वाले खुलासे किए। मोनिका ने सबसे पहले शो में दयाबेन का रोल प्ले करने वाली दिशा वकानी को लेकर कहा था कि वो शो में कभी भी वापसी नहीं करेंगी, क्योंकि प्रोड्यूसर असित कुमार मोदी ने उनके साथ गलत बर्ताव किया है। और अब उन्होंने मुनमुन दत्ता का जिक्र करते हुए कई खुलासे किए। आपको बता दें कि मुनमुन दत्ता तारक मेहता शो में बबीता के किरदार में नजर आती है। monika bhadoriya ने न्यूज 18 संग अपने लेटेस्ट interview में दावा किया कि मुनमुन दत्ता की मेकर्स और असित कुमार मोदी के साथ अनबन हुई, भयंकर लड़ाई भी हुई और उसके बाद वो शो छोड़कर चली गई। इतना ही नहीं, मोनिका ने शो में एक्टर और एक्ट्रेस की सैलरी में फर्क पर भी बात की, क्योंकि दोनों ही स्क्रीन पर बराबर समय दे रहे हैं और इसके बावजूद पुरुषों को अधिक सैलरी मिल रही है। मोनिका ने अपने लेटेस्ट interview में कहा, मुनमुन दत्ता ने शो नहीं छोड़ा है, लेकिन उन्हें प्रताड़ित किया गया और इसलिए वो लंबे समय से सेट पर नहीं आए। जब मेकर्स बहुत परेशान करते हैं तो लोग तय करते हैं कि वो काम पर वापस नहीं आ सकते, लेकिन बाद में उनको बुलाया जाता है और चीजों को बेहतर बनाने की कोशिश की जाती है। उनके मुनमुन दत्ता के साथ भी काफी झगड़े हुए हैं। कई बार बहस के बाद तो वो सेट छोड़कर ही जा चुकी है और कई दिनों से सेट पर नहीं आए, लेकिन उन्हें भी वापस बुला लिया जाता है। मोनिका ने शो के मेकर्स पर एक्टर्स को ज्यादा सैलरी देने और एक्ट्रेस के साथ गाली गलौज तक करने का आरोप भी लगाया। मोनिका ने इस बारे में बात करते हुए कहा, मेकर्स फीमेल एक्टर्स के साथ बहुत बदतमीजी से पेश आते हैं, कई बार तो उनके साथ गाली गलौज तक करने लगते हैं। उनकी नजरों में औरतों की कोई औकात नहीं है, वो महिलाओं को महत्व नहीं देते हैं। अगर किसी फीमेल एक्टर का शूट खत्म हो जाता है तो वो उन्हें रुकने के लिए कहते हैं। वो मेल एक्टर्स की शूटिंग पहले खत्म करने की कोशिश करते हैं। कुछ भी हो जाए वो वहाँ महिलाओं को वैल्यू नहीं करते हैं। मेल एक्टर्स की तुलना में फीमेल एक्टर्स को बहुत कम भुगतान करते हैं, भले ही दोनों का स्क्रीन टाइम समान हो। वो वहाँ महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार करते हैं। आप और क्या उम्मीद कर सकते हैं? मैं आपको कभी नहीं बता सकती कि वो क्या कहते हैं। मैं कभी भी इस तरह की गंदी भाषा का इस्तेमाल नहीं कर सकती। आपको बता दें कि मोनिका ने साल 2019 में शो छोड़ दिया था, लेकिन मोनिका का कहना था कि उन्हें 3 महीने तक उन्हें पैसों के लिए परेशान किया गया था। मोनिका ने यह भी बताया था कि जब उनकी मां का निधन हुआ तब उन्हें 7 दिन बाद ही सेट पर बुला लिया गया था और कहा गया था कि उन्हें पैसे दिए जाते हैं, जब मर्जी तब बुलाया जाएगा। हालांकि जब तक हम आपके सामने वीडियो लेकर आए हैं तब तक मुनमुन दत्ता की तरफ से इन बातों पर कोई रिएक्शन सामने नहीं आया। ऐसे में ये देखना बनता है कि मुनमुन इन सवालों पर क्या जवाब देगी। ब्यूरो रिपोर्ट, news Tak.